सबसे फर्स्ट आता है इसमें इंडिविजुअल सीरीज। क्या आता है? Individual series. Geometric mean calculate करना है तो इंडिविजुअल सीरीज, फिर आएगी डिस्क्रीट सीरीज, फिर आएगी कॉन्टिन्यूस सीरीज। तो इंडिविजुअल सीरीज से geometric mean कैसे कैलकुलेट करते हैं with the help of log and antilog table. तो सबसे पहले फॉर्मेट समझ लेते हैं। इंडिविजुअल सीरीज में आपको पता है, आपको दे रखा होता है एक्स, ठीक है, एक्स की वैल्यूज आपको दे रखी होती है, तो आपको वो वैल्यूज ले लेनी है, ठीक है, ओके। और फिर क्या करना है, आपको log निकालना है, log ऑफ एक्स, जो x की वैल्यू है उसका आपको क्या कैलकुलेट करना है बेटा, log कैलकुलेट करना है x की वैल्यू का, जिसको हम बोल सकते हैं log x। क्या बोलेंगे? Log x। जो ये x वैल्यू है, इन सभी x वैल्यू का हमको log x कैलकुलेट करना है। वो कैसे करेंगे? With the help of log table, help of log table. जो log table आपको दे रखी होगी उसकी हेल्प से हम इस x जो दे रखा है इंडिविजुअल सीरीज के अंदर, इन सभी x वैल्यू का log x निकालेंगे। जब हमारे पास log x आ जाएगा तो फिर हम क्या करेंगे, हम करेंगे सिग्मा log x, मतलब ये log x की टोटल कर देंगे। फिर अब आपका geometric mean कैसे आएगा? geometric mean का फॉर्मूला होगा, जो ये सिग्मा log x आया है, हाँ, इसका निकालना होगा हमें antilog, तो sigma log x divide by n। अब जो भी वैल्यू आएगी उसका हमको निकालना होगा antilog. सर antilog कैसे निकालेंगे? antilog निकालेंगे हम antilog table की हेल्प से, with the help of antilog table, with the help of antilog table. Antilog table की हेल्प से हम क्या करेंगे, कैलकुलेट कर देंगे ये ये जो वैल्यू आएगी इसका antilog हम antilog table की हेल्प से निकाल देंगे। और उसके बाद जो हमारा आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, जी एम, geometric mean. तो ये कौन सी सीरीज होगी बेटा, ये हो गई हमारी इंडिविजुअल सीरीज। ओके, अब हम देखते हैं डिस्क्रीट सीरीज से कैसे निकलेगा। मैं पहले फॉर्मेट बता देता हूं, फिर मैं log और antilog कैसे कैलकुलेट करना है वो भी आपको सिखा दूंगा, लेकिन एक बार फॉर्मेट बता देता हूं आपको। सेकंड नंबर आती है हमारी डिस्क्रीट सीरीज। डिस्क्रीट सीरीज में बेटा आपको पता है क्या होगा, आपको x भी दे रखा होता है और आपको f भी दे रखा होता है। तो सबसे पहले हम f को साइड में रखेंगे, जो ये x है, हाँ, इस x को लेंगे और इस x का log table की हेल्प से l log x निकाल देंगे, जैसा कि हमने इंडिविजुअल सीरीज में किया था। तो हमको करना क्या है, चाहे इंडिविजुअल सीरीज हो चाहे डिस्क्रीट सीरीज हो, जो x वैल्यू दे रखी होती है उसको हम log table से log x वैल्यू कैलकुलेट कर देंगे, निकाल देंगे देख करके। ओके, फिर ये जो log x है इसको f से कर देंगे मल्टीप्लाई, जो ये log x है इसको क्या करेंगे हम, जो फ्रीक्वेंसी दे रखी होगी उससे कर देंगे मल्टीप्लाई। तो पता है हमारा क्या आ जाएगा, हमारा आ जाएगा log x f या फिर f log x, जो भी आप बोलो, जो आपको सही लगे, ठीक है। Log x f, इन दोनों को क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना, ये सारी चीजें आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी। और फिर क्या करें, यहाँ जो वैल्यू आएगी मल्टीप्लाई होने के बाद में वो हो जाएगा हमारा सिग्मा log x f। अब geometric mean का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, जीएम का equal to antilog, antilog antilog table की हेल्प से, लेकिन किसका antilog, इसका, किसका, sigma log x f, sigma log x f divide by n. देखो यहां जो इंडिविजुअल सीरीज थी इसमें एन का मतलब क्या था, वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये फाइव हो गया एन। लेकिन हमारा यहां पर एन का मतलब क्या होगा, यहां पर एन का मतलब होगा सिग्मा एफ। ये जो सिग्मा एफ है यही हमारा एन है, ध्यान रखना, इसकी टोटल एफ की टोटल वो होगी। तो इसको सॉल्व करेंगे, जो वैल्यू आएगी उसका antilog निकाल देंगे तो geometric mean आ जाएगा। ओके ठीक है। फिर आता है लास्ट हमारा थर्ड नंबर, वो है कॉन्टिन्यूस सीरीज। अब कॉन्टिन्यूस सीरीज से कैसे निकालेंगे, देखो यहां तक ठीक है बेटा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, अगर हो तो बता देना मेरे को। अब कॉन्टिन्यूस टेबल से देखिए, कॉन्टिन्यूस सीरीज थर्ड नंबर, इसमें क्या होगा बेटा, आपको क्लास दे रखी है। कॉन्टिन्यूस सीरीज में क्या दे रखी होती है, क्लास दे रखी होती है ना, जैसे zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty, ऐसे दे रखा होता है, ठीक है। और इसके साथ में हमको दे रखी होती है फ्रीक्वेंसी, क्या दे रखी होती है, फ्रीक्वेंसी, है ना, फ्रीक्वेंसी क्वेश्चन में दे रखी होती है, ये कॉन्टिन्यूस सीरीज होती है। अब बेटा हमको तो क्या एक्स चाहिए, तो एक्स कैसे आएगा, यहाँ पर एक्स कैलकुलेट करना पड़ेगा। एक्स कैसे कैलकुलेट करते हैं कॉन्टिन्यूस सीरीज में पता ही है आपको, lower plus upper divide by two, यानी कि zero plus ten divide by two कितना हो गया फाइव, यहाँ कितना हो जाएगा ten plus twenty divide by two fifteen, twenty five, thirty five. Okay जी, तो ये five, fifteen, twenty five, thirty five, ये हो गई आपकी एक्स वैल्यू। अब ये एक्स आ गया हमारे पास, हाँ, तो अब हम क्या करेंगे, इसका निकाल देंगे log x, इसका पांच का, पंद्रह का, पच्चीस का, पैंतीस का, इसका हम log वेल log table में देख करके log x निकाल देंगे। ओके, और फिर बताए क्या करेंगे, ये जो f है इसको मल्टीप्लाई कर देंगे log x से। तो जैसे हमारा यहां आया था देखो डिस्क्रीट सीरीज में log x f, x f, तो हम यहां पर भी निकाल देंगे log x f। अब f को मल्टीप्लाई करेंगे यहां से इन दो वैल्यू को, इसको और इसको, फिर इसको और इसको, इसको और इसको, फिर इसको और इसको, ठीक है। तो यहां आ जाएगा हमारा log एफ एक्स या एक्स एफ। अब यहां कर देंगे सिग्मा log एक्स एफ, और एन का मतलब यहां पर क्या होता है, वही सिग्मा एफ। जो सिग्मा एफ आएगा आपका वो क्या है, वह आपका है एन। और यहां पर geometric mean कैसे आएगा, antilog निकाल दो, antilog किसका, Sigma log X F divide by N, जो ये वैल्यू आएगी इसका antilog निकाल देंगे तो geometric mean आ जाएगा। तो ये तो फॉर्मेट हो गया, ठीक है। इंडिविजुअल सीरीज, डिस्क्रीट सीरीज और कंटिन्यूस सीरीज से geometric mean कैसे कैलकुलेट करते हैं ये उसका मैंने फॉर्मेट बताया है। अब मैं बताने वाला हूं भैया log table और antilog table से हम देते हैं। अब भैया Log कैसे कैलकुलेट करें, तो किसी भी वैल्यू का अगर आपको Log कैलकुलेट करना है, Log, तो आपको सबसे पहले log table को समझना होगा। ये देखो ये log table, ये क्वेश्चन में दे रखी होगी, एग्जाम में आपके आ, आपको दी जाएगी, अगर इसका क्वेश्चन आएगा तो log table आपको क्वेश्चन में दी जाएगी, ठीक है। इस log table के अंदर तीन तरह के कॉलम होते हैं। ये वाला जो कॉलम है, ये वाला, ये फर्स्ट वाला, ये ये वाला जहां पर लिखा हुआ टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन नीचे तक, ये आपका मेन कॉलम है, मेन, ठीक है। उसके बाद ये यहां से जीरो से लगाकर, समझना ध्यान से, जीरो से लगाकर यहां नाइन तक, इसको बोलते हैं डिफरेंस कॉलम, ठीक है, ओके, या डिफरेंस बोलते हैं इसको। ये मेन हो गया आपका, ये वन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व फर्स्ट वाला कॉलम जो है ये मेन कॉलम है। उसके बाद देखो बीच में एक लाइन भी है, ये देखो ये व्हाइट वाली लाइन दिख रही है बीच में, तो ये वाला मेन कॉलम हो गया। उसके बाद यहां से लगाकर यहां तक, यानी कि जीरो से लगाकर नाइन तक, ये डिफरेंस है। और जो फिर उसके बाद यहां से लगाकर, वापस रेड पेन ले लेता हूं मैं, देखो यहां से लगाकर यहां तक, कहां से, यहां से यहां तक, इसको क्या बोलते हैं, लिखा हुआ भी देखो mean डिफरेंस। तो तीन तरह के कॉलम होते हैं किसी भी log table के अंदर, और सारी log table सेम होती है, ओके। चाहे आपकी बुक के जो एंड में हो, या मैं जो आपको दूंगा, या आप ऑनलाइन डाउनलोड करेंगे, या एग्जामिनर देगा, ये सेम होगी, कोई चेंजेस नहीं होगा। तो ये आपका मेन हो गया, बीच वाला डिफरेंस कॉलम हो गया, ये मेन डिफरेंस हो गया, ओके। अभी अगर आपको किसी भी वैल्यू का, कोई भी वैल्यू क्यों ना हो, उसका आपको अगर Log निकालना हो, जैसे आपको Log निकालना है इस वैल्यू का, फॉर एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं वन फोर फाइव सिक्स, इसका आपको कैलकुलेट करना है Log, ठीक है। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, सबसे पहले बेटा क्या करो, इनको काउंट करो, ये कितने नंबर है, वन टू थ्री फोर, फोर है तो आप कर दो फोर लिख दिया। अब इसमें से कर दो माइनस वन, तो कितना आ गया थ्री, तो यहां लिखेंगे हम थ्री नीचे, इधर यहां लिख देंगे थ्री और लगा देंगे पॉइंट। थ्री के बाद क्या लगा देंगे पॉइंट। फर्स्ट स्टेप हो गया। सेकंड, अब आपका देखो ये हो गया, अब देखो ये कितना है वन फोर फाइव सिक्स, तो इसमें एक तो होगा वन फोर, फर्स्ट ये दे ले लो, फिर ले लो आप फाइव और फिर ले लो सिक्स। अब ये जो वन फोर है, अब ये देखेंगे हम कहां पर, ये देखेंगे बेटा मेन कॉलम के अंदर। वन फोर का क्या वैल्यू है वो कहां देखेंगे, मेन में।
और फाइव कहां देखेंगे, डिफरेंस के अंदर, जो डिफरेंस कॉलम मैंने बताया उसके अंदर देखेंगे, ठीक है। और ये कहां देखेंगे, सिक्स, ये देखेंगे mean डिफरेंस के अंदर, mean डिफरेंस के अंदर देखेंगे। देखो कैसे देखते हैं, सबसे पहले मेन में देखो कितना है, फोर्टीन। तो देखो मेन, मेन कॉलम में फोर्टीन दिख रहा है आपको कहीं, ये रहा मेन कॉलम, इसमें चौदह कहाँ है, ये रहा सर फोर्टीन, मार्क कर लो, कर लिया, यस। अब फोर्टीन यहां है, यस हमको दिख गया। अब आगे बढ़ेंगे, आगे देखो यहां पर फोर्टीन के अंदर फिर डिफरेंस कॉलम में कौन सा कॉलम देखना है, फाइव, फाइव वाला। तो यहाँ डिफरेंस के अंदर देखो, यहां देखो फोर्टीन से आ गए, अब डिफरेंस में देखो कौन सा, फाइव वाला, ये रहा फाइव। तो यहां पर फोर्टीन नंबर पर सीधा जाएंगे इस डिजिट पर, फाइव के अंदर जो आ रहा है आपका फिफ्थ कॉलम के अंदर आता है, फिफ्थ नंबर के अंदर कॉलम के अंदर जो डिजिट आ रहा है चौदह के सामने, फोर्टीन के सामने, ये संख्या हमको लेनी है। ये कितनी है, सोलह सौ चौदह, one six one four, one six one four, वो हम यहां लिख देंगे। कहां लिख देंगे, यहां वन सिक्स वन फोर, फिर यहां आएगा प्लस, ओके। अब क्या करेंगे, फोर्टीन के अंदर उसी फोर्टीन डिजिट के अंदर उस लाइन के अंदर mean डिफरेंस में सिक्स नंबर कॉलम देखेंगे। तो ये देखो ये फोर्टीन है हमारा यहां पर, हाँ ये तो डिफरेंस हो गया। मेन डिफरेंस में कौन सा है, सिक्स्थ mean डिफरेंस के अंदर। तो mean डिफरेंस के अंदर सिक्स्थ क्या है, एटीन। ये देखो ये सेम लाइन है, ये देखो ये, ये एटीन, तो यहां हम एटीन प्लस कर देंगे। फोर्टीन के अंदर mean डिफरेंस में सिक्स्थ कॉलम, फोर्टीन के अंदर और डिफरेंस कॉलम में फिफ्थ कॉलम जो है उनके डिजिट लेने हैं। तो कितना आ गया, एटीन, एटीन यहां लिख देंगे। अब इन दोनों को प्लस करो भैया, कितना आ रहा है देखो, one six one four plus eighteen, तो ये हो गया one six three two, one six three two. ये वन सिक्स थ्री टू है ना, ये यहां लिख देंगे वन सिक्स थ्री टू। तो फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर हमारा x था वन फोर फाइव सिक्स, ये अगर हमारा x था तो ये हो गया हमारा log x। समझ में आया? तो इस तरीके से वैल्यू देखते हैं। आइए कुछ चीजें हम और ट्राई करते हैं, ठीक है, समझाने के लिए आपको। हमारा यही डिजिट रखते हैं और इससे ही देखते हैं। वन फोर फाइव सिक्स है ना, तो वन फोर फाइव सिक्स, तो हम कुछ चीजें लेते हैं। जैसे हम एक तो ले लेते हैं वन पॉइंट फोर फाइव सिक्स होता तो ये हमारी x वैल्यू है, इसका हम सबका क्या निकालेंगे, log x निकालेंगे, ठीक है। या फिर हमारा होता वन फोर पॉइंट फाइव सिक्स तो log x क्या होता, अगर हमारा होता वन फोर फाइव पॉइंट सिक्स या हमारा वैल्यू होता वन फोर फाइव सिक्स जो हमने पहले देखा है, इसके बाद में तो जीरो ही होता है, आपको पता ही है, ठीक है, ओके जी।
ठीक सर, अब देखो यहाँ पर ये वाली वैल्यू का तो हमने निकाल दिया था, कैसे निकाला था, से ये काउंट करो कितने हैं, 4 डिजिट, 4 माइनस 1 किया तो कितना आ गया 3, पॉइंट लगाया, हाँ। उसके बाद हमने क्या किया, 14 जो है उसमें जो हमारा मेन डिफरेंस कॉलम है, डिफरेंस, उसमें फिफ्थ नंबर और ये सिक्स नंबर मीन डिफरेंस में हमने देखा, तो हमारे सामने जो वैल्यू निकल के आई थी वो ये आई थी 1614 प्लस 18, तो कितना हो गया था ये यहाँ पर 1632, तो हमने यहाँ पर लिख दिया था 3.1632, 1632, ये तो हम अभी कैलकुलेट कर चुके हैं। अब देखो यहाँ पर 145, अब देखो ये कितने डिजिट है, 3, 3 माइनस 1 करो, 3 माइनस 1 करो, कितना आ गया 2, 2। उसके बाद पॉइंट से कोई मतलब नहीं है। अब ये सेम डिजिट है 1 4 5 6, यानी कि 14 के अंदर डिफरेंस कॉलम का फिफ्थ नंबर और 14 के अंदर मीन डिफरेंस कॉलम का सिक्स नंबर, तो ये वाला सेम ही आ जाएगा 1632, पॉइंट का कोई मतलब नहीं है। अब जैसे यहां देखिए तो यहां देखो कितने हैं 1 2, कितने डिजिट है 2, 2 माइनस 1 करेंगे तो क्या आ जाएगा 1, और उसके बाद पॉइंट का कोई मतलब नहीं है, वही 1456, 1456 का अगर हम antilog निकालेंगे तो क्या आएगा 1632। ऐसे कैसे यहां देखो 1.456, तो 1.456 है तो यहां है 1, 1 माइनस 1 करेंगे तो क्या आएगा 0 पॉइंट। अब 1456 का क्या होता है, यही होता है सेम। बताओ आया समझ में? तो आगे वाला पॉइंट से पहले वाला डिजिट कैसे लिखना है वो समझ में आया, एक बार बताओ मुझे, फिर हम आगे बढ़ते हैं। Please reply. ओके सगुन देव, ठीक है। लेट्स कुछ एग्जाम्पल और लेते हैं। जैसे हम यहां पर ले लेते हैं आपको समझाने के लिए कुछ वैल्यूज। हम इस बार निकालो आप, एक्स वैल्यू आपको दे रखी है, मान लेते हैं 1 2 3 4 या 1 2 3.4, 1 2.34, 1.234। अब इसका निकालो आप log एक्स, log एक्स निकालो। सबसे पहले हम 1 2 3 का निकाल देते हैं, 1 2 3 4। अब देखो काउंट करो कितना है, 1 2 3 4, 4 है, 4 माइनस 1 कितना हो गया 3, तो यहां लिख देंगे 3 पॉइंट। अब क्या करेंगे, मेन कॉलम में देखेंगे 12, तो मेन कॉलम में 12 देखो, 12 देखो मेन कॉलम में, ये रहा सर 12। ओके, डिफरेंस कॉलम में कौन सा कॉलम देखना है, देखो डिफरेंस में देखना है हमको 12 के बाद 3, तो डिफरेंस कॉलम में हमको देखना है 3, तो 12 में ये 0 1 2 3 ये रहा, तो ये वाला आ गया डिजिट।
Zero eight nine nine, zero eight nine nine, तो लिख दो यहां पर जीरो एट नाइन नाइन। हाँ भाई ये आ गया हमारा जीरो एट नाइन नाइन प्लस, फिर क्या देखना है, ट्वेल्व मेन कॉलम और mean डिफरेंस का कौन सा, फोर्थ नंबर, तो twelve main column mean difference का फोर्थ, तो mean डिफरेंस ये रहा, इसका है फोर नंबर, और यहां से ट्वेल्व, ये क्या आ गया फोर्टीन, क्या आ गया fourteen, twelve three number difference, fourth number mean difference fourteen, तो यहां आ जाएगा हमारा फोर्टीन। आज गणेश चतुर्थी है ना, लग रहा है उसका डीजे बज रहा है। ओके, तो zero eight nine nine plus fourteen, तो ये हो गया आपका जीरो नाइन वन थ्री, यहां लिख दो जीरो नाइन वन थ्री। बोलो आया समझ में? अब इस वैल्यू का देखो बेटा, यहां पर ये कितना है one two three, three three minus one करेंगे तो कितना आ जाएगा टू, तो यहां लिख देंगे टू। उसके बाद सेम वन टू थ्री फोर, यानी कि twelve main column, three number difference column, fourth number mean difference column, तो सेम ये आ जाएगा पॉइंट नाइन वन थ्री। फिर इसका देखो ये कितना है वन और टू, कितना हो गया टू, टू माइनस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा वन पॉइंट, फिर वही सेम पूरा पॉइंट को हटा के देखेंगे, ट्वेल्व का difference column third, mean difference column fourth, तो वो आ जाएगा जीरो नाइन वन थ्री। फिर यहाँ क्या है वन, वन माइनस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा जीरो, फिर वही वापस जीरो नाइन वन थ्री। समझ में आया आपको? ठीक है, तो अब मैं क्या करता हूं, एक आपको क्वेश्चन करके बताता हूं, ठीक है बेटा, उससे आपको और बेहतर समझ में आएगा। या आ, हम Log निकालना सीखते हैं एक क्वेश्चन का, और उसके बाद antilog निकाल करके हम उसका geometric mean कैलकुलेट करने का ट्राई करते हैं, ठीक है। चलो तो मैं यहां पर एक क्वेश्चन ले लेता हूं और एक्स वैल्यूज ले लेता हूं, एक सेकंड बस। जैसे हमारी एक्स वैल्यू दे रखी है यहां पर वन सेवन थ्री, ये इंडिविजुअल सीरीज दे रखी है आपको, कौन सी सीरीज है इंडिविजुअल, और लिखा हुआ है find out GM geometric mean, ठीक है। तो 173 ये लास्ट क्वेश्चन में मैंने करवाया भी था आपको शॉर्टकट मेथड से, वही है 182, 75, 5.0 या 5 भी लिख सकते हैं, चलो इनके पीछे सबके जीरो ही लगा देते हैं, ठीक है। फिर है पॉइंट एट, फिर हो जाएगा पॉइंट जीरो एट, फिर हो जाएगा point eight nine seven four, eight nine seven four. सबसे पहले इन सबका हमको क्या निकालना है, Log एक्स वैल्यू। आइए निकालते हैं, देखो बेटा फटाफट निकालते हैं, ध्यान से देखना थोड़ा, ठीक है, ओके जी।
वन सेवन थ्री कितनी डिजिट है, थ्री, थ्री माइनस वन करेंगे तो कितना आएगा टू, थ्री माइनस वन करेंगे तो कितना आएगा टू, तो यहां लिख दो टू पॉइंट। अब यहां पर सेवनटीन हो गया मेन कॉलम, ठीक है, और थर्ड नंबर क्या हो गया उसका डिफरेंस, तो देखो सेवनटीन हो गया मेन, थर्ड नंबर उसका डिफरेंस, तो ये हो गया सेवनटीन और थर्ड नंबर ये रहा, तो उसका डिफरेंस ये रहा टू थ्री एट जीरो, क्या आ गया टू थ्री एट जीरो। और mean डिफरेंस पे हम जाएंगे ही नहीं, क्यों नहीं जाएंगे, क्यों नहीं जाएंगे, देखो आगे mean डिफरेंस के लिए चार डिजिट चाहिए होते हैं, ये दो डिजिट तो शुरू वाले मेन डिफरेंस मेन कॉलम के हो गए, थ्री हो गया आपका डिफरेंस कॉलम का, एक और डिजिट होता तो mean डिफरेंस पे जाते, तो mean डिफरेंस पे जाने की जरूरत ही नहीं है। तो हमारा जो है यहां पर log हो गया क्या, ये देखिए सेवनटीन के अंदर ये टू थ्री एट जीरो, तो हम यहां लिख देंगे two three eight zero, two three eight zero. ऐसे कैसे, ये देखो कितना है one eight two three, three minus one करेंगे तो कितना आएगा टू पॉइंट। अब अठारह पे देख लो दो, तो एटीन पे टू देख लो, ये रहा एटीन, इस पे टू ये रहा two six zero one, two six zero one, two six zero one. फिर देखो ये कितना है सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव है ना, तो सेवेंटी फाइव कितना हो गया वन और टू, दो डिजिट हो गए, तो टू माइनस वन करेंगे तो वन। और फिर देख लो सेवेंटी फाइव पे जीरो, आगे वाला जीरो है ना, तो सेवेंटी फाइव पे जीरो, सेवेंटी फाइव पे जीरो देख लो भाई। तो सर सेवेंटी फाइव होगा इसमें, देखना पड़ेगा, इसमें नहीं होगा तो नेक्स्ट पे होगा। सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव ये रहा, सेवेंटी फाइव ये रहा, और इस पे क्या है जीरो, ये रहा zero, eight seven five one, eight seven five one, तो यहां लिख देंगे एट सेवन फाइव वन। फिर क्या है देखो बेटा फाइव है ओनली, फाइव यानी वन डिजिट हो गया, वन माइनस वन करेंगे तो कितना आ गया जीरो। अब आपको किसमें देखना है, ओनली फाइव में जाके देखना है। अब सर फाइव तो यहां है ही नहीं, देखो फाइव तो यहां है ही नहीं, आप देखोगे इसमें, ये देखो टेबल के अंदर सीधा स्टार्ट ही टेन से हो रहा है। तो फिर सर हम क्या करेंगे बेटा, इस केस में फाइव के आगे जीरो है ना, पॉइंट का तो कोई मतलब ही नहीं रहता है, मैंने पहले ही बताया था आपको, है ना। पॉइंट तो केवल ये आगे वाला कैरेक्टरिस्टिक्स बोलते हैं इसको, ये कैलकुलेट करने में ही काम आता है, है ना। मॉन्टीजा, पीछे वाले को मॉन्टीजा बोलते हैं, वो कैलकुलेट करने में हमको पॉइंट की जरूरत नहीं होती है। तो पॉइंट को हटाएंगे तो क्या आ गया पचास, तो फिफ्टी देख लो ना, फिफ्टी पे जीरो, यस। तो देखो हम देखेंगे फिफ्टी पे जीरो, मेन कॉलम में फिफ्टी पर जीरो, अच्छा पीछे रह गया, चलो भाई ये रहा हमारा, ऊपर कर लेते हैं इसको। एक्चुअल में क्या है थोड़ा सा अच्छा है तो मैं धीरे धीरे ही सिखा रहा हूँ आपको। फिफ्टी पे जीरो ये रहा, देखो बेटा ये फाइव जीरो, हाँ उस पर ये वाला जीरो वाला कॉलम, तो क्या आएगा six nine nine zero, six nine nine zero.
six nine nine zero. अब यहां ध्यान से देखना बेटा, ये वाला ध्यान से देखना। अब ये जो ऐसी डिजिट्स जो आगे पॉजिटिव है, पॉइंट से पहले पॉजिटिव है और नंबर्स हैं, उनमें तो मैंने क्या बताया, इनका देखो कितने डिजिट है, माइनस वन कर दूं। जैसे यहाँ पर थ्री थे माइनस वन टू, यहाँ थ्री थे माइनस वन टू हो गया, और यहाँ सेवेंटी फाइव थे यानी कि दो डिजिट थे, माइनस वन किया तो वन बच गया, यहाँ एक ही था तो वन माइनस वन जीरो हो गया। लेकिन यहाँ हमें ये नहीं देखना है, यहाँ हमें देखना है ये जो डिजिट है पॉइंट के बाद वाला है ना, उससे पहले यानी कि एट से पहले कितने जीरो है, एट से पहले कितने जीरो है, वन जीरो है तो हम यहाँ लिख देंगे वन, ओके। और इसके बाद क्या होता है, कुछ नहीं होता है तो जीरो ही होता है। अब एटी पे जाके देख लो, जीरो एटी पे देखो भाई, एटी पे, एटी पे, एटी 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 ये रहा, ये क्या, ये रहा एटी पे जीरो क्या हो जाएगा बेटा, nine zero three one, nine zero three one point nine zero three one. अभी और देखना, ऐसी डिजिट्स जो जीरो से स्टार्ट होते हैं और उसके बाद सीधा पॉइंट आ जाता है, नंबर से स्टार्ट नहीं होते हैं, उनमें जो कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि ये जो पॉइंट वाला पहले वाला है ये जीरो को देख के देखना। यहां पर वन जीरो था तो वन आ गया। यहां पर देखो एट से पहले कितने जीरो है, दो, तो यहां आ जाएगा टू, यहां कितना आ जाएगा टू, ओके। और ये माइनस के बेटा है ना, ये सब माइनस की डिजिट है, ये भी माइनस का है, ये भी माइनस का है, तो टू हो गए। अब देखो टू और उसके बाद क्या है जीरो एट, तो एट के बाद में कुछ नहीं है तो जीरो मानेंगे, तो एट्टी पे देख लो, एट्टी पे वही नाइन एटी पे क्या आ जाएगा बेटा, एट्टी पे तो वही आ जाएगा नाइन जीरो थ्री वन, ये रहा एट्टी पे नाइन जीरो थ्री वन, तो सेम लिख देंगे nine zero three one, nine zero three one. फिर यहां देखो कितने जीरो है, वन, बस माइनस में वन, ओके पॉइंट। अब एट्टी आपको क्या देखना है, एटी नाइन देखना है, और एटी नाइन में डिफरेंस क्या हो गया सेवन, और mean डिफरेंस क्या हो गया फोर। तो देखो एटी नाइन, सबसे पहले तो एटी नाइन देखो, एटी नाइन किधर है भैया, ये रहा एटी नाइन। एटी नाइन पे क्या देखना है, डिफरेंस में सेवन और mean डिफरेंस में फोर, तो ये रहा एटी नाइन, ये zero one two three four five six seven, ये रहा सेवन और mean डिफरेंस में फोर, तो फोर में ये हो गया जीरो वन, ये कॉलम देखो एक बार, जीरो से स्टार्ट हुआ है ना, वन से हुआ है, तो fourth number, fourth number mean difference में फोर, एक दो तीन चार ये, और इन दोनों डिजिट को क्या कर देंगे plus, nine five two eight plus two, nine five two eight plus two, तो कितना हो जाएगा नाइन फाइव थ्री जीरो, तो ये लिख देंगे हम nine five three zero, five three zero. तो ये निकल गए हमारे log एक्स, ठीक है। बताओ आया समझ में? देव प्लीज रिप्लाई कर दो ताकि मैं आपको अब इसका antilog कैलकुलेट करके बता दूं। फिर हम पता है आपको क्या करते हैं, यहां पर sigma log x, sigma log x निकालना है। अब आप लोग सोचोगे सर इस log एक्स की टोटल कर दो तो सिग्मा log एक्स आ जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। अगर आप इसकी सीधी सीधी डायरेक्ट टोटल कर लोगे तो करेक्ट आंसर नहीं आएगा, क्योंकि इसमें ऐसा नहीं करते हैं। क्योंकि जो भी हम log वैल्यू निकालते हैं, जैसे ये है 2.2380, इसमें जो पॉइंट से पहले वाला होता है इसको बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स, और पॉइंट के बाद वाले जो डिजिट्स होते हैं इसको बोलते हैं मांटिसा। तो हमको सबसे पहले मांटिसा की टोटल करनी है, और मांटिसा की जब हम टोटल करेंगे तो हमें प्लस और माइनस को इग्नोर करना है, ध्यान में नहीं रखना है। यानी कि ये जितने भी पॉइंट्स के बाद वाले डिजिट्स हैं इनकी पहले कैलकुलेटर पे टोटल करनी है, ठीक है। तो मैं करता हूं, देखो point two three point two three eight zero plus point two six zero one plus point eight seven five one plus point six nine nine zero plus point nine zero three one plus point nine zero three one plus point nine five three zero. तो ये आपका यहां आ रहा है टोटल 4.8314। ये किसकी टोटल है? मांटिसा की, ठीक है। अब देखो यहां पर कैरेक्टरिस्टिक्स देखोगे तो ये आपका है 2 2 4 और 1 कितना हो गया 5, ओके 5 है प्लस में, और आपका जो माइनस में कितना है कैरेक्टरिस्टिक्स 1 2 और 1, तो ये हो गया 2 प्लस 1 3 और 4, माइनस का 4, तो माइनस का 4। तो अब आप देखो ओवरऑल कैरेक्टरिस्टिक्स कितना आ रहा है, प्लस का 1, वो जो प्लस का 1 है वो इधर प्लस हो जाएगा। या आप ऐसा भी कर सकते हैं जो पॉजिटिव कैरेक्टरिस्टिक्स है वो इस मांटिसा में प्लस कर दो और नेगेटिव जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो माइनस कर दो। तो फोर फाइव प्लस करोगे, 4 माइनस करोगे, इससे अच्छा प्लस का 1 ही जोड़ दो। तो यहां पर हो जाएगा आपका 5.8314, ये जो है ना ये यहां आएगा 5.8314। और ये पता है क्या है, ये आपका है सिग्मा log एक्स। अब हम क्या करेंगे, यहां पर इसका लगा लेंगे antilog, क्योंकि हमको चाहिए geometric mean, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है antilog, और ब्रैकेट में आ जाएगा आपका सिग्मा log एक्स, वो है 5.8314 डिवाइड बाय कितना हो जाएगा एन। एन क्या है हमारा, देखो नंबर कितने हैं टोटल यहां पर, ये है आपके 1 2 3 4 5 6 7, तो 7 का कर देंगे हम डिवाइड, ठीक है। यहां पर तो करो 7 का डिवाइड, 5.8314 डिवाइड बाय 7, तो ये आ गया 0.8330, 0.8330, ओके। और इसका क्या निकालना हमको, antilog. Antilog निकालने के लिए हम किसकी हेल्प लेंगे, antilog table की। तो चलिए ये है 0.8330, कितना है, 0.8330। अब देखो यहां पर एक बार जीरो को कर दो इग्नोर, बस यहां ये देखो कि पॉइंट से पहले वन जीरो हमको दे रखा है, हाँ भाई वन जीरो दे रखा है, ओके, इतना ध्यान रख लो आप, रख लिया, ठीक है। अब ये देखो हमको antilog के अंदर देखना है 83, कौन से मेन कॉलम में, 3 देखना है किसके अंदर, है ना, 3 किसके अंदर देखना है हमको, 3 देखना है हमको, 83 देखना है मेन कॉलम के अंदर, और 3 किसके अंदर देखना है, 3 देखना है हमको डिफरेंस कॉलम के अंदर, और 0 किसके अंदर देखना है, 0 देखना है हमको mean डिफरेंस के अंदर। जैसा हम log table में देखते थे सेम का सेम वैसा ही होगा। अगर इसको राउंड फिगर करते हैं ना तो ये बेटा यहां पर 1 आ जाता है, ठीक है। इसके ऊपर जैसे यहाँ राउंड फिगर मैंने लिखा नहीं है, अगर मैं इसको राउंड ऑफ करूंगा ना तो यहाँ 1 है, ओके। अब देखो यहाँ पर तो मेन कॉलम में 83 देखना है, 0.83 antilog table में दे रखा होगा, डिफरेंस कॉलम में 3 हो गया, और mean डिफरेंस में क्या हो गया 1। आइए मैं आपको दिखाता हूं, 0.83 3 1। तो antilog table में जब हम जाएंगे ना, ये रहा हमारा antilog table, यहाँ पे ये रहा, देखो ये antilog table है, ये हो गया मेन कॉलम, ये हो गया डिफरेंस, ये हो गया mean डिफरेंस। अब हमको चाहिए point eight three, point eight three, तो यहां कहीं मिलेगा, देखो नेक्स्ट पेज पे ले लिया मैंने इसको, 0.83, ये देखो ये रहा 0.83, और 0.83 में कौन सा थर्ड नंबर कॉलम, ये 0 हो गया, ये 1 हो गया, ये 2 हो गया, ये 3, ये रहा, तो ये हो गया डिफरेंस। और mean डिफरेंस में कौन सा 1, तो वो क्या है 2, तो हमारी वैल्यू क्या आ गई 6808 और 2, तो हम यहां लिख देंगे 6808 और 2। वैल्यू आई हमको, जब इसका antilog निकाला तो आया 6808 प्लस 2, वो कितना हो गया, हो गया 6810, ये हो गया। हाँ, अब यहां पर देखो पॉइंट से पहले कितना जीरो है, एक जीरो है, तो 1 के बाद देखो हमने लिखा भी था इधर 1, 1 डिजिट ही दे रखा है, तो 6 के बाद हम लगा देंगे यहां पर पॉइंट, तो आंसर हो गया 6.810, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं 6.81, और ये हमारा क्या हो गया, ये हो गया हमारा geometric mean. तो इस तरीके से geometric mean कैलकुलेट करते हैं log और antilog table की हेल्प से। कुछ लेक्चर्स और आएंगे, आई होप आपको काफी समझ में आया होगा, लेकिन आपको इसके ऊपर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तभी आप इसको कर पाएंगे। तो I hope आप प्रैक्टिस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.